तो गाइस आपको तो पता है कि आने वाले 10 और 11 तारीख से बॉक्स ऑफिस के मैदान पे एक महान युद्ध होने वाली है। रजनीकांत सर की जेलर मूवी के साथ, सनी देओल सर की gadar 2 मूवी के साथ और अक्षय कुमार सर की OMG 2 movie के साथ। तीनों की तीनों फिल्म ना गाइस एकदम से खतरनाक फिल्में हैं और तीनों के तीनों हीरो जो है ना भाई एक अलग अलग लेवल के अपने अपने हिसाब से एक फैन बेस रख के रखे हैं। तो ये युद्ध जो है ना, ये जो क्लैश है बहुत जबरदस्त होने वाली है। तो चलिए हम बात करते हैं इसकी एडवांस बुकिंग के बारे में तीनों के और क्रेज के बारे में कि किसका मतलब अभी स्थिति कैसा है। ओके, तो पहले हम जेलर के बारे में बात कर लेते हैं क्योंकि वो पहले आ रही है, 10 तारीख को आ रही है। ओके, तो गाइस देखो जेलर एक पैन इंडिया मूवी है और इसकी क्रेज के बारे में मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं जो कि बहुत ही खतरनाक चीज है। देखो यार, बेंगलुरु पे, चेन्नई पे और भी कई सारे जगहों पे ना जो ऑफिशियल वर्क वगैरह जो होता है, कई सारे ऑफिस में छुट्टी डिक्लेयर हो गया है। मानोगे आप, <laughs> कई सारे जगहों पे छुट्टी डिक्लेयर हो गया है कि वो लोग जा करके वो फिल्म को मतलब वहां पे ये लोग नोटिस जारी किए हैं। ओके, अभी ट्विटर पे बहुत ज्यादा वायरल हो रहा है, आप देख सकते हो, मैं यहाँ पे भी स्क्रीनशॉट देता हूँ। नोटिस जारी किए हैं कि जेलर मूवी के लिए, खास तौर पे जेलर मूवी के लिए वहां पे छुट्टी डिक्लेयर हुआ है, हॉलीडे डिक्लेयर हुआ है, ताकि वो लोग जाकर के जेलर मूवी देखेंगे। भाई साहब ये होता है असली फैन बेस। ओके, जबरदस्त है ना। और इसके साथ अगर हम एडवांस बुकिंग की बात करें तो तकरीबन 1.5 लाख से ऊपर मतलब इसकी जो टिकट मतलब सोल्ड आउट हो चुके हैं। अभी तक हमारे पास तमिल और तेलुगु का आ, ये टिकट सोल्ड आउट की रिपोर्ट आया है। ओके, तो तकरीबन दो लैंग्वेज में, सिर्फ और सिर्फ तमिल और तेलुगु का, हिंदी का अभी तक नहीं पता चला है, बाकी सारे लैंग्वेज का नहीं पता चला है। तो तमिल और तेलुगु का मिला करके 1.5 लाख से ऊपर टिकट जो है वो सोल्ड आउट हो चुके हैं जेलर का। तो भाई क्रेज तो तगड़ा है और एकदम से मतलब एडवांस बुकिंग की बहुत खतरनाक है। तो ये फिल्म लेवल पे है दोस्त, मजा आएगा। और दूसरे नंबर पे अगर बात करें gadar 2 की, भाई ये तो सबका बाप निकल जाता है, जबरदस्त क्रेज यार, जबरदस्त क्रेज। देखो हालांकि ट्रेलर को थोड़ा सा मिक्स रिव्यू मिला, ये हुआ, बहुत सारे लोग इसको भोजपुरी सिनेमा भी बोलने लगे, बहुत सारे कुछ हुआ, लेकिन कोई घंटा फर्क नहीं पड़ा क्योंकि भाई gadar 2 का मतलब वो उसका अलग ही लेवल का प्रमोशन है, ऑलरेडी प्रमोशन है भाई, उसका जो इमोशन जुड़ा हुआ है गदर के साथ और सनी देओल सर की वापसी के साथ, उसके आगे आप जितना भी जो भी जो कुछ भी जो कह रहा है ना, आप बाहर में जाओ, हमें तो फिल्म देखना ही देखना है। उसका एडवांस बुकिंग बता रहा है दोस्त, इसका एडवांस बुकिंग बता रहा है तकरीबन 154, मतलब 1.5 लाख से ज्यादा टिकट जो है इसका सोल्ड आउट हो चुके हैं, सोल्ड आउट हो चुके हैं मेरे भाई। और तकरीबन 4 करोड़ तक की एडवांस बुकिंग सिर्फ हो चुका है, जो कि इसके ऑडियंस जो है ना, मास लेवल पे जो ऑडियंस है वो सारे के सारे मतलब आ, मतलब यंगस्टार तो होंगे बहुत सारे लोग, लेकिन उसके साथ साथ यंगस्टार के पिता, उनके पापा जी, ये लोग भी जाएंगे फिल्म देखने और ये लोग एडवांस बुकिंग नहीं करेंगे, डायरेक्टली जाकर के थिएटर में ही टिकट लेंगे। तो उसका जो वो जो है ना वो तो होगा, उसके साथ साथ एडवांस बुकिंग के मामले में भी gadar 2 बहुत आगे है।
मेरी बात समझ रहे हो ना? वो लोग जा करके डायरेक्टली वहां पे टिकट लेंगे उस, और वो अलग लेवल का होगा, और उसके साथ साथ एडवांस बुकिंग भी एक लेवल पे है। तो भाई gadar 2 का जो डे वन कलेक्शन है ना, ये तीनों फिल्म से सबसे ज्यादा होने वाली है, ये लिख के देता हूं मैं, जबरदस्त होगा। आप मानो ना मानो तकरीबन 30 करोड़ से ज्यादा तो जरूर होने वाली है। ये सारी चीज को देख करके मुझे ऐसा लग रहा है। तो gadar 2 एकदम से बाप लेवल पे एडवांस बुकिंग कर रही है, और gadar 2 का जो डे वन कलेक्शन का जो पोटेंशियल है ना, बहुत तगड़ा है, बहुत जबरदस्त। भाई जहां पे OMG 2 की बात है ना, OMG 2 ये दोनों फिल्म के मामले में बहुत ही ज्यादा कम है। तकरीबन 20,000 तक की टिकट जो है वो सोल्ड आउट हुए हैं। ओके, तकरीबन 20,000 तक की सोल्ड आउट हुए हैं। लेकिन भाई मैं एक चीज यहाँ पे कहना चाहूंगा, जो कि हमेशा कहता हूं, ऐसी फिल्मों के मतलब ए सर्टिफिकेट फिल्मों की, मैं खास तौर पे वैसी फिल्मों की बात कर रहा हूं, जब सीबीएफसी ए सर्टिफिकेट दे देता है, लोगों के मन में थोड़ा सा डाउट हो जाता है, ये हो जाता है, और फिल्म का असली प्रमोशन जो है ना, फिल्म रिलीज होने के बाद ही होती है। ये कंफर्म है मेरे भाई। OMG 2 मूवी को कुछ लोग देखेंगे, उसके बाद जो रिव्यू होगा, लोगों का किस तरह का रिएक्शन होगा, उसी हिसाब से फिल्म का प्रमोशन उसके बाद होगा। डे वन कलेक्शन भले ही कम हो, लेकिन बाद में अच्छा खासा कलेक्शन हो ही जाती है फिल्म में दम हो तो, क्योंकि ए सर्टिफिकेट की फिल्मों के साथ वैसा ही होता है, हमेशा आप देखे होंगे। ओके, फिल्म रिलीज होने के बाद ही उसका असली प्रमोशन होता है, फिल्म रिलीज होने से पहले नहीं हो पाता है। तो होप ये रखते हैं कि फिल्म रिलीज होने के बाद लोगों को बहुत अच्छा लगे, लोग खुद ही उसका प्रमोशन करें और बाद में उसका कुछ डेवलपमेंट हो और टिकट सोल्ड आउट वगैरह ये सब कुछ बढ़े। लेकिन हालांकि अभी अगर हम एडवांस बुकिंग की बात करें और मतलब फिल्म रिलीज होने की क्रेज की बात करें तो OMG 2 का उतना नहीं है, बीस हजार तकरीबन बीस हजार तक की टिकट सोल्ड आउट हुए हैं। तो गाइस सच बताएं तो ये जो तीन फिल्में आ रही है ना, तीनों की अगर तीनों को हम रैंक के हिसाब से रखें तो एक नंबर पे रहेगा gadar 2, जो कि एकदम से ताबड़तोड़ तरीके का क्रेज है, ताबड़तोड़ तरीके से एडवांस बुकिंग भी चल रही है। दूसरे नंबर पे रजनीकांत सर की जेलर है, जो कि एकदम से खतरनाक है, वो भी पैन इंडिया लेवल पे रिलीज हो रही है और मजा बहुत ये होने वाला है, उसका भी बहुत जबरदस्त कलेक्शन होने वाली है। और तीसरे नंबर पे OMG 2 है, जो कि ये दोनों फिल्मों के मामले में एकदम से बहुत ही कम है। बस देखते हैं कि फिल्म रिलीज होने के बाद क्या होता है, फिल्म रिलीज होने के बाद असली प्रमोशन होगा। आपको क्या लगता है ओवरऑल कलेक्शन में, ओवरऑल कलेक्शन में कौन होगा असली विजेता? जरूर comment करना। Thanks for watching, have a nice day, take care.